सो, नमस्कार आदाब केड़ो हाल है केम छो सत श्री अकाल और आज लेकर आ चुके हैं आपके लिए चीज़ एकदम बवाल। यहाँ पर हम हमारे सामने खड़ी हुई है मारुति सुजुकी न्यू ब्रेजा और अगर हम लोगों ने कैलिब्रेशन क्लॉथ को 40 सेंटीमीटर दूर प्लेस किया है मतलब इसमें Android stereo system and 360 bird view camera भी हम लोगों ने इंस्टॉल किया है। जैसे कि हर बार की तरह इस बार भी मैं आपको बताता हूँ तो काम तो इस कार में हम लोगों ने बहुत सारा किया है, लेकिन क्या क्या किया है ये मैं आपको बताना बताने वाला हूँ थोड़ी देर बाद। तो सबसे पहले 360 कैमरा जो हम लोगों ने लगाया है वो एप्ट्रॉन टेक्नोलॉजीज़ का मिड रेंज में जो कैमरा होता है वो हम लोगों ने लगाया है। तो फ्रंट कैमरे की जो प्लेसिंग है वो हम लोगों ने यहाँ पर कर दी है और फ्रंट कैमरा जो है प्रॉपर तरीके से प्लेस हो चुका है। अगर इसके रेजोल्यूशन और क्वालिटी की मैं बात करूँ तो H D seven twenty P twenty five hertz पे ये कैमरा काम कर रहा है। एंड अगर लेफ्ट साइड के कैमरे की मैं बात कर लूँ तो यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हैं कि लेफ्ट साइड का कैमरा यहाँ पर लगा हुआ है एंड ये साइड वाले व्यू को कैप्चर करेगा। एंड हम लोग चलते हैं बैक साइड की तरफ, और भी बहुत सारी चीज़ें लगाई है वो मैं आपको बताऊंगा। तो बैक साइड पे भी सेम कैलिब्रेशन क्लॉथ को हम लोगों ने प्लेस किया है, वही मेजरमेंट रहेगा। और बैक साइड का कैमरा जो है हम लोगों ने यहाँ पर प्लेस कर दिया है, आप लोग देख पा रहे हैं बैक साइड का कैमरा यहाँ पर प्लेस है। तो यहाँ पर ये जो है ये बैक साइड के व्यू को कैप्चर करेगा। एंड अगर लेफ्ट साइड की बात मैं करूँ तो लेफ्ट साइड का कैमरा भी हम लोगों ने जस्ट मिरर के नीचे में यहाँ पर प्लेस कर दिया है। एंड ये जो है साइड वाले व्यू को कैप्चर करेगा, जो कि लेफ्ट साइड के व्यू को कैप्चर करेगा। तो यहाँ पर सारी चीज़ें और भी बहुत सारे काम करे हुए हैं हम लोगों ने। एंड कैलिब्रेशन को मैंने लोडिंग पे वन क्लिक स्टॉप पे करके रख दिया है, वहाँ पर कैलिब्रेशन डन हो चुका है। एंड अब हम लोग चलने वाले हैं कार के अंदर की तरफ और मैं आपको चल के दिखाता हूँ कार के अंदर क्या है कैलिब्रेशन का पोजीशन, क्या कैमरे की क्वालिटी है। तो यहाँ पर हम लोग आ चुके हैं कार के अंदर की तरफ और यहाँ पर आप लोग देखिए किस क्वालिटी का ये कैमरा है। एप्ट्रॉन टेक्नोलॉजीज का मिड रेंज वाला ये प्लेयर है, आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हैं। यहाँ पर देखिए one two three four and ये जो है बैक साइड का मेजरमेंट डन हो चुका है, लेफ्ट साइड का मेजरमेंट डन हो चुका है एंड राइट साइड का मेजरमेंट जो है डन हो चुका है। एंड यहाँ पर आप लोग बर्ड व्यू को देख पा रहे हैं किस तरीके की इसकी क्वालिटी है। क्वालिटी मैं पहले भी आपको बता चुका हूँ। और यहाँ से हो जाते हैं हम लोग बैक। तो यहाँ पर देखिए कुछ इस तरीके का इंटरफेस इस हेड यूनिट का आपको देखने के लिए मिलेगा। एप्ट्रॉन टेक्नोलॉजीज का ही है, मिड रेंज वाला है। सारी चीज़ें मैं पहले भी बता चुका हूँ। अगर इसकी डीएसपी वगैरह की मैं बात कर लूँ तो डीएसपी वगैरह ग्राफिक्स डीएसपी मिलता है, टेन से ट्वेल्व बेल का इक्वलाइजर आपको मिलता है, फेडर एंड बैलेंस का ऑप्शन आपको देखने के लिए मिल जाएगा। और यहाँ पर जो जेड लिंक दिया हुआ है उसमें आप Android Auto and Apple CarPlay को कनेक्ट कर पाएंगे। और यहाँ पर देखिए अलग अलग two D plus three D bird view camera आपको देखने के लिए मिलता है। फ्रंट साइड का व्यू देख पा रहे हैं, बैक साइड का लेफ्ट राइट दोनों टायर का व्यू, पीछे से पैनारोमिक व्यू, फ्रंट से पैनारोमिक व्यू एंड यहाँ पर three D round circle circle round जो कलर चेंज ऑप्शन है उसे मैं बंद कर दूंगा, कार को कर दूंगा SUV and back back track हम लोग इसमें लगा देंगे तो ये कैमरा प्रॉपर तरीके से काम करेगा। अगर फेसिया की बात कर लूँ तो ग्लॉसी फिनिश में ये जो फेसिया है ये लगा हुआ आपको नजर आ रहा है। एंड अभी हमारे साथ है नासिर भाई, जो कि इस ब्रेजा में 360 bird view camera and Android stereo system को इन्होंने इंस्टॉल किया है। तो नासिर भाई कैसे हैं आप?
ठीक हूँ।
तो नासिर भाई सबसे पहले मैं आपसे ये पूछना चाहूँगा कि इसमें जितनी भी वायरिंग हम लोगों ने की है, जैसे कि आपने भी इंस्टॉलेशन की है, तो कई बार आजकल ये चल रहा है मार्केट में कि वायरिंग काटते नहीं, कपलर टू कपलर होता है।
हम्म हम्म।
तो आप ये बताइए, क्या वाकई इस कार की जो वायरिंग है वो नहीं कटी है या कुछ कटी है या सारे कपलर टू कपलर हुए हैं?
सारे कपलर टू कपलर हुए हैं, कोई वायर कटा नहीं है, सब एकदम लेवल हुआ है, एकदम बैक टू बैक काम हुआ है।
हाँ अच्छा, तो भाई आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हैं नासिर भाई ने इसकी इंस्टॉलेशन किया और कहीं से भी वायरिंग कटिंग छटिंग नहीं हुई है। दो दिन पहले ही मैंने ब्रेजा का वीडियो पोस्ट किया था, है ना, एप्ट्रॉन टेक्नोलॉजीज का हेड यूनिट उसमें भी डला हुआ था, तो उसमें भी कोई वायरिंग कटिंग छटिंग नहीं हुई है। यहाँ पर नासिर भाई इंस्टॉल किए हैं, ये फिर से बता रहे हैं कि इसमें वायरिंग कोई भी कटिंग छटिंग नहीं हुई है। अच्छा भाई, कई कार में काटना पड़ता है वायरिंग?
कोई कोई वार में होता है लेकिन इसमें नहीं होता है। 360 में कोई वायर नहीं कटता है, बिल्कुल एकदम सिंपल जाता है ताकि किसी को दिक्कत ना हो।
अच्छा,
और ना सिस्टम में ना गाड़ी में किसी वायर में कोई दिक्कत नहीं होता है।
तो ठीक है भाई, ये नासिर भाई ने बता दिया कि यहाँ पर वायरिंग कोई भी कटिंग छटिंग नहीं हुई है। तो और 360 कैमरा भी मैंने आपको दिखा दिया, हेड यूनिट भी मैंने आपको दिखा दिया, कैनवस इसमें नहीं लगा है, टाटा वगैरह की कार है तो हर बार की तरह इस बार भी बोलना चाहूँगा कि रैम और रोम को थोड़ा बढ़ा लीजिए क्योंकि उसमें कैनवस इंस्टॉल होता है। एंड अब चलते हैं कार के बाहर की तरफ और भी मैं दिखाता हूँ आपको क्या क्या चीज़ें इसमें हम लोगों ने इंस्टॉल की है ताकि आपको पता रहे। तो यहाँ पर हम लोग कार के बाहर आ चुके हैं और सबसे पहले तो यहाँ पर जो दिखाई दे रहा है आपको साइड क्लाइडिंग हम लोगों ने लगाई है, लेकिन मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि ये अच्छी है। Accessories का मतलब ये नहीं कि आप कुछ भी करवा ले, अगर आपको अच्छा लग रहा है तो आप करवाइए, नहीं लग रहा है मत करवाइए, कोई जोर ज़बरदस्ती नहीं है, ज़रूरी नहीं ये आपको करवाना है। इसकी प्राइस की अगर मैं बात कर लूँ तो ये पच्चीस से तीन हज़ार रुपये के बीच में आती है, front side, left side and right side का। और भी मैं आपको दिखाता हूँ क्या क्या हम लोगों ने इसमें इंस्टॉल किया है। तो यहाँ पर यहाँ पर देखिए डोर गार्ड हम लोगों ने इसमें इंस्टॉल कर दिया है, ये डोर को प्रोटेक्ट करता है। इस साइड भी डोर गार्ड हम लोगों ने इंस्टॉल कर दिया, साढ़े चार से पाँच सौ रुपये के बीच में ये डोर गार्ड आ जाएगा। एंड यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हैं कि यहाँ पर हम लोगों ने विंडो गार्निश लगाया हुआ है, जो जो साइड के दोनों ग्लास एंड बैक साइड के ग्लास पे नीचे के साइड लगती है, तो इसकी भी प्लेसिंग हम लोगों ने कर दी। यहाँ से हज़ार बारह सौ रुपये का खर्चा आपको यहाँ पर बैठेगा। एंड गेलियो का ब्रांडेड डोर वाइजर हम लोगों ने इसमें लगा कर रखा हुआ है, जिसकी प्राइस आपको आफ्टर मार्केट कॉस्ट इसकी मैं आपको बता दूँ बारह से तेरह सौ रुपये एमआरपी रहती है आई थिंक उसमें कुछ डिस्काउंट होकर आपको देखने के लिए मिलता है। और यहाँ पर रूफ रेल हम लोगों ने इंस्टॉल किया है, इसमें रूफ रेल भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, काफ़ी ज़्यादा लुक को इन्हेंस करता है। तो रूफ रेल भी हम लोगों ने ब्लैक एंड सिल्वर में इंस्टॉल कर दिया है। व्हील कैप जो है शोरूम का है, लेकिन हम लोग एलाई व्हील थोड़े दिन बाद इसमें डालेंगे। एंड बैक साइड के प्रोफाइल पर मैं बताऊँ, बात करूँ कि क्या क्या हम लोगों ने इंस्टॉल किया है, तो यहाँ पर देख पा रहे हैं नीचे की साइड एबीएस गार्ड हम लोगों ने इंस्टॉल कर दिया है। आजकल फुल्ली मतलब लोहा लोहा वाला काम खत्म हो गया, पहले लगते थे लोहे वगैरह के गार्ड। उड़ीसा की ये कार है, ब्रेजा की ब्रांडिंग के साथ में आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हैं कि हम लोगों ने एबीएस गार्ड को प्रॉपर तरीके से इस ब्रेजा में बैक साइड के लिए थोड़ा भी थोड़ा बहुत प्रोटेक्ट करने के लिए हम लोगों ने एबीएस मटेरियल का ये वाला guard front and back side का जो कॉम्बो के साथ में आता है वो हम लोगों ने इंस्टॉल कर दिया है। तो बैक साइड के लुक को आप लोग देख पा रहे हैं किस तरीके का इसका लुक आता है। एंड चलते हैं फ्रंट साइड की तरफ और फ्रंट साइड को दिखाता हूँ मैं क्या क्या हम लोगों ने इंस्टॉल किया हुआ है। <coughs> यहाँ पर ब्लैक क्रोम हम लोगों ने लगाया है, ये वाला एक्चुअल में वो शोरूम से रहता है, लेकिन आफ्टर मार्केट में भी ये मिल जाता है आपको। यहाँ पर दे फ्रंट ग्रिल की गार्निश एंड फोगलैम एंड यहाँ पर भी देखिए एबीएस गार्ड हम लोगों ने इंस्टॉल कर दिया है। ठीक उसके नीचे में 360 बर्ड व्यू कैमरा और यहाँ पर जो रेड कलर का जो रेडियम दिख रहा है ये रेडियो रेट्रो रेडियम है, जो कि रात के समय अगर आप हाईवे वगैरह पर ड्राइव करते हैं तो वो जो है आपको थोड़ा आंखों में चुभता है एंड पता चलता है कि दूर से कोई गाड़ी खड़ी हुई है। तो यहाँ पर इसका जो कॉस्ट है वो मेरे ख्याल से आ, मेरे ख्याल से अंदाज़ा मैं आपको बता रहा हूँ पंद्रह से सोलह हज़ार रुपये का खर्चा है इसमें, सामने की इस एबीएस गार्ड और पीछे के में दोनों ब्रांडी के साथ में मिलता है ब्रेजा के नाम से। एंड यहाँ पर भी साइड में हम लोगों ने देखिए यहाँ पर क्लाइडिंग इंस्टॉल कर दी है, आप लोग यहाँ पर साफ साफ देख पा रहे हैं क्या क्या हम लोगों ने लगाया है। एंड 360 कैमरे के बारे में तो मैं आपको बता चुका हूँ, एप्ट्रॉन टेक्नोलॉजीज़ का ही है। अंदर की तरफ चलते हैं, अंदर की तरफ मैं आपको बताता हूँ कि seat cover and floor lamination जो लगाया है हम लोगों ने वो मैं आपको बता देता हूँ, उसके बाद आप देख लीजिएगा। तो यहाँ पर देखिए फ्लोर लेमिनेशन में हम लोगों ने मेरे ख्याल से कौन से ब्रांड का है भाई,
ये मेरे को भी याद
सी ट्रैक का जो मटेरियल है उस टाइप का है, पहले आता था सी ट्रैक सी ट्रैक ब्रांड का, तो ये हम लोगों ने फ्लोर लेमिनेशन कर दिया। एंड यहाँ पर जो इसके जो फ्लोर मैट है वो कंपनी के थे। एंड फुल्ली बकेट जो सीट कवर है वो हम लोगों ने इसमें ब्लैक एंड सिल्वर डिज़ाइन में इंटीरियर से ये कलर जो है मैच करेगा, आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हैं इंटीरियर के कलर से ये मैच करेगा। तो यहाँ पर हम लोगों ने सीट कवर को इंस्टॉल कर दिया है। नासिर भाई से एक चीज़ मैं पूछवा देता हूँ आपको आज। नासिर भाई, सीट कवर के नॉर्मल फिटिंग में और बकेट फिटिंग में क्या फर्क है दोनों में?
बहुत फर्क है कि नॉर्मल फिटिंग में ऐसा है कि फुलर आएगा और बकेट फिटिंग में एकदम चिपक के आता है, जिससे आदमी बैठे तो इधर उधर सीट नहीं सरकता है कवर।
अच्छा। अच्छा।
और नॉर्मल में लगाएंगे तो जैसे इधर उधर सरके तो वो सरकने लगेगा, तो फिर एक झोल बनता है, झोल में एक निशान आता है, फिर दाग बनता है, निशान आके धीरे धीरे फटने लगता है।
अच्छा। हम्म।
और बकेट फिटिंग में ऐसा है कि आप कितना भी बैठ जाए, कितना भी आप इधर उधर हो जाए, कोई फर्क नहीं पड़ता है, ना झोल आएगा, ना निशान आएगा, ना फटेगा। बाकी इधर
तो भाई यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हैं आज बकेट फिटिंग का मतलब आपको समझ में आ गया होगा। तो यहाँ पर हम लोगों ने बकेट फिटिंग कर दिया, फ्रंट सीट भी बकेट फिटिंग है, बैक साइड की सीट भी बकेट फिटिंग है। एंड लास्ट में जो यहाँ पर आपको देखने को मिलता है स्टीयरिंग व्हील कवर।
स्टीयरिंग कवर
तो स्टीयरिंग व्हील कवर भाई सब एक ही क्वालिटी का कि अलग अलग क्वालिटी का आता है?
सब एक ही क्वालिटी का भी है अलग अलग का भी है कस्टमर के ऊपर रहता है।
अच्छा तो भाई यहाँ पर देख पा रहे हैं आप लोग, हम लोगों ने ग्रिपिंग के साथ में स्टीयरिंग व्हील कवर जो है प्रॉपर तरीके से स्टिच कर दिया है।
हाँ।
तो यहाँ पर ब्रेजा की सारी एक्सेसरीज को मैं आपको बता चुका हूँ, हेड यूनिट के बारे में भी बता चुका हूँ, ब्लूटूथ कनेक्टिविटी सारी चीज़ें आपको इसमें देखने के लिए मिलेंगी। अगर आपके पास इस बजट में सारी चीज़ें आती हैं तो आप लगवाइए, नहीं तो आप मत लगवाइए, और जो आपका मन है वो लगवाइए। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही, खत्म करते हैं इस वीडियो को, मिलेंगे किसी और नई वीडियो में, तब तक के लिए जय Hind and drive safe. Drive safe बोल दो भाई एक बार।
ड्राइव सेफ़।